जय हिंद, आप सभी ex Servicemen का आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के सिविल कोर्ट में निकली स्टाफ सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट के बारे में। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट न्यायालय यानी जिनको हम जिला न्यायालय या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी कहते हैं, उनमें ग्रुप C की एक बहुत अच्छी भर्ती निकली है, जिसमें ex Servicemen के लिए दोस्तों होम पोस्टिंग मिलना तय है। मतलब आप जिस डिस्ट्रिक्ट के हैं उसी डिस्ट्रिक्ट में आपके लिए ये पोस्टिंग मिल सकती है। तो आज की इस वीडियो में इसी भर्ती से रिलेटेड हम पूरी की पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो 4 अक्टूबर से 24 अक्टूबर के बीच में आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Vacancies reserved for ex serviceman, तो यहाँ पर 5% वैकेंसीज ex Servicemen के लिए रिजर्व्ड रखी गई हैं। How to apply, तो ओनली ऑनलाइन मोड पर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये जो दोनों वेबसाइट दी गई हैं, इन वेबसाइट पर, इनमें से किसी भी एक वेबसाइट पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल्स ऑफ वैकेंसीज, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो वैकेंसीज हैं वो स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड की हैं, जो कि कैटेगरी सी में आती हैं, यानी कि ग्रुप C में आती हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं दोस्तों पाँच सौ तिरासी, जिसमें 517 वैकेंसीज फॉर हिंदी स्टेनोग्राफर के लिए हैं और 66 वैकेंसीज फॉर इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए हैं। पे स्केल होगा आपका बावन सौ से लेके बीस हज़ार दो सौ तक और ग्रेड पे है आपकी अट्ठाईस सौ, मतलब मिनिमम जो आपकी फर्स्ट ग्रेड पे है वो है अट्ठाईस सौ से स्टार्ट। आगे चलते हैं दोस्तों एप्लीकेशन फीस फॉर ESM। तो यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फीस में रिलैक्सेशन ex Servicemen को नहीं दिया गया है, तो आप जिस कैटेगरी के आते हैं उस कैटेगरी के हिसाब से एप्लीकेशन फीस आपको देनी है। उसके बाद में दोस्तों अदर एक्टिविटीज़ में आप देखेंगे तो अगर आपके फॉर्म में कुछ गलती हो जाती है और आप उसको करेक्ट करना चाहते हैं तो करेक्शन विंडो जो है दोस्तों वो छब्बीस सत्ताईस यानी कि दो दिन छब्बीस और सत्ताईस अक्टूबर के लिए खोल दी जाएगी, जिसमें आप अपने फॉर्म में कोई भी करेक्शन कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो तो दोस्तों अगर आपको हिंदी स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ग्रेजुएट होना जरूरी है। उसके बाद में आपके पास में दोस्तों शॉर्ट हैंड का सर्टिफिकेट होना जरूरी है, जिसमें आपकी 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड होना जरूरी है और 30 word per minute in typing in Hindi, ठीक है, along with triple C certificate. तो आपकी जो स्पीड है वो हिंदी की टाइपिंग में 30 वर्ड पर मिनट की होनी जरूरी है और ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट आपके पास में होना जरूरी है। फॉर इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए दोस्तों ग्रेजुएशन होना जरूरी है आपको। उसके बाद में स्टेनोग्राफी में सर्टिफिकेट होना जरूरी है या फिर डिप्लोमा होना जरूरी है और आपकी जो मिनिमम स्पीड है वो 100 वर्ड की होनी चाहिए और जो आपकी स्पीड है वो 40 word per minute on computer पर होनी चाहिए शॉर्ट हैंड टाइप की, ठीक है। चलिए ट्रिपल सी सर्टिफिकेट इसमें भी आपसे मांगा जा रहा है। सिलेक्शन प्रोसीजर, सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो, तो दोस्तों स्टेज वन में आपका रिटन एग्जाम लिया जाएगा, जिसमें आपके पास में हिंदी, इंग्लिश, जनरल स्टडीज़ और मैथमेटिक्स के 100 क्वेश्चंस दिए जाएंगे। मतलब 25-25 मार्क्स के 25-25 क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनके लिए आपको 100 नंबर मिलेंगे। अगर आप इसमें शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं तो स्टेज सेकंड पार्ट वन के लिए आपको बुलाया जाएगा, जिसमें आपको हिंदी या फिर इंग्लिश की टाइपिंग करनी होगी ऑन कंप्यूटर। हिंदी के टाइपिंग में 25 वर्ड पर मिनट और इंग्लिश की टाइपिंग में 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी होना जरूरी है। इन दोनों के लिए ही आपको 25-25 मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद में अगर आप टाइपिंग टेस्ट में भी पास हो जाते हैं तो आपको स्टेज टू के साथ स्टेज टू में पार्ट बी के लिए हिंदी या फिर स्टेनो, हिंदी या फिर इंग्लिश की स्टेनोग्राफी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप हिंदी के टेस्ट देते हैं तो 80 वर्ड पर मिनट और इंग्लिश का टेस्ट देते हैं तो 100 वर्ड पर मिनट की स्पीड से आपको स्टेनोग्राफी लिखनी होगी, जिसके लिए आपको 50 मार्क्स दिए जाएंगे। चलिए एज रिलैक्सेशन, तो नॉर्मल कैंडिडेट्स के लिए दोस्तों यहाँ पर जो एज है वो 18 से 40 साल रखी गई है। Ex Servicemen को एज पर गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और आपको पता है जैसे कि आपकी जो एज है उसमें से आप अपनी सर्विस को माइनस कर दीजिए, जितनी भी सर्विस आपने की है। उसके बाद में आपकी जो एज है वो उसमें से 3 साल और माइनस कर दीजिए, फिर भी आपकी एज जो है वो 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये कुछ हेल्पलाइन नंबर्स दिए गए हैं, अगर आपको एप्लीकेशन भरने में कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप इन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। एक चीज़ बताना दोस्तों मैं भूल गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि the upper age limit for ex serviceman of state of Uttar Pradesh shall be relaxable by 3 years. तो अगर आप केवल उत्तर प्रदेश के ex Servicemen हैं तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।